जैसा कि आप सब जानते हैं कि पिछले कुछ दिनों से दिल्ली में पानी का संकट बना हुआ है दिल्ली के कई सारे हिस्सें ऐसे हैं जहां पे परियाप्त पानी की सप्लाएं नहीं आ रही है इसका मुख्य कारण हर्याना से दिल्ली में जो यमना का पानी छोड़ा जाता है उसमें हर्याना का पानी ना छोड़ना इस पानी की समस्या का मुख्य कारण है जैसा कि आप सब जानते हैं कि दिल्ली की डिपेंडेंसी काफी हद तक यमना के पानी पर है यमना के पानी से दिल्ली के water treatment plants चलते हैं दिल्ली में जब यमना आती है तो वजीराबाद pond पर यमना का पानी रुका जाता है वहाँ से तीन water treatment plants वजीराबाद, चंदरावल और ओखला को पानी प्रवाइट किया जाता है आज सुबह मैं खुद वहाँ पे inspection के लिए गई तो ये साफ साफ नजर आया कि जो normal water level 374 feet होना चाहिए वो पानी का स्तर आज 370.2 feet पर है जब यमना में पानी नहीं होगा, जब वजीराबाद pond में पानी नहीं होगा तो ये स्वाभाविक बात है कि वजीराबाद water treatment plant, चंदरावल water treatment plant और ओखला water treatment plant से आने वाली supply के पानी पर असर पड़ेगा